जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं बिहार दरोगा के लिए नया प्रैक्टिस सेट। ये आपका मार्केट में कुछ दिन हुआ है लॉन्च किए हुए। तो आज इस बुक के बारे में सबसे पहले हम जान जान लेते हैं। देखिए ये आपका इसमें प्रारंभिक यानी पीटी और मुख्य परीक्षा का इसमें क्वेश्चन पेपर दिया हुआ है। ये आपका सब इंस्पेक्टर यानी एसआई का ये आपका Question Bank है, ठीक है। ये आपका 2008 से लेकर के 2022 तक जितना भी आपका दरोगा का पेपर हुआ है सब इसमें आपका डिस्कशन के साथ दिया हुआ है, ठीक है। तो हमारा सपना क्या है, डबल स्टार का यहाँ पे जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, कंधे पे जो सितारे हमारे चमकते हैं दो स्टार, वही हमको लेना है। और इसमें दो सोलह प्रैक्टिस सेट इसमें दिया हुआ है, सोलह प्रैक्टिस सेट। और हम यहाँ पे दो सेट आपका ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो उसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है और कौन सा तारीख का है ये भी हम देख लेते हैं। तो देखिए आज हमारा जो क्वेश्चन पेपर है नौ छः दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन पेपर है। पूरा वीडियो को देखिएगा, क्योंकि अगर आप सभी लोग प्रीवियस ईयर का Question Bank देख लेते हैं तो आपको तैयारी करने के लिए बहुत ही आसान हो जाता है, ठीक है। और दूसरा बात हम आप सभी लोगों से ये बोलेंगे कि अगर आपको टारगेट बैच में अभी तक नहीं जुड़े हैं, वहाँ पे देखिए जी जितना भी आपका Question Bank का क्वेश्चन पेपर है मैं वहाँ पे डिस्कशन के साथ पीडीएफ प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है। बहुत लोग जुड़ चुके हैं, तो अगर आपको जुड़ना है तो फटाफट जुड़ जाइए। और उसमें डिस्क्रिप्शन में जो है whatsapp नंबर दिया हुआ है, अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप वहाँ पे जानकारी ले सकते हैं टारगेट बैच के बारे में। तो चलिए पहला प्रश्न हम क्या है इसका देख लेते हैं। देखिए पहला प्रश्न हमारा कि भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर जो है कौन है, बताइएगा। फ्लाइट इंजीनियर कौन है दोस्तों? तो सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा Heena Jaiswal. Heena Jaiswal option number B सही उत्तर हो जाएगा। स्टेप नाइट किसका अयस्क है? स्टेप नाइट जो है किसका अयस्क है बताइएगा। तो ये आपका चांदी का अयस्क देखने को मिलता है। किसका? चांदी का। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। तजाकिस्तान की राजधानी जो है कहाँ पर है? तजाकिस्तान की राजधानी जो है कहाँ पर बताइएगा। तो इसकी जो राजधानी है दोस्तों ये आपको देखने को मिलता है दुशांबे में। कहाँ पे? दुशांबे इसका राजधानी हो जाएगा। और इसका मुद्रा आप याद रखेंगे सोमोनी। सोमोनी जो है इसका मुद्रा होता है। आगे है इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2018 जो है किसे प्रदान किया गया था? 2018। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चौथे का, centre for science and environment जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नोट कीजिएगा सभी लोग। नेक्स्ट है कि every vote count the study of India's election नामक पुस्तक के, यानी जो पुस्तक है किसने लिखा है? तो ये जो पुस्तक है दोस्तों नवीन चावला के द्वारा ये लिखा गया है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा, नवीन चावला। नवीन चावला जो है दोस्तों भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे, ठीक है।
आगे है बोला है कि मांगडिंग, मांगडिंग शब्द जो है किस खेल से संबंधित है? तो ये जो हमारा खेल है दोस्तों क्रिकेट खेल से संबंधित है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, याद रखेंगे मांकडिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के शिलालेख को सर्वप्रथम अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में किसने पढ़ा है? अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में किसने पढ़ा है बताइएगा। तो ये पढ़ा गया है जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। जेम्स प्रिंसेप, ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। जेम्स प्रिंसेप ने द्विभाषीय आधार पर शिलालेख पढ़ने में सफलता पाया है। जेम्स प्रिंसेप की बात कर लेते हैं तो कलकत्ता का टकसाल अधिकारी भी था, तो इस पॉइंट को भी आप नोट करेंगे। वन फैमिली वन जॉब योजना जो है किस राज्य में शुरू की गई है? यानी एक फैमिली में एक यानी जॉब मिलेगा एक फैमिली में, तो इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा आठवें का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बताइएगा, सिक्किम हो जाएगा। यानी सिक्किम के द्वारा ये योजना जो है निकाला गया है। इनमें से कौन सी रचना जो है हर्षवर्धन की नहीं है? देखिए हर्षवर्धन की पूछ रहा है तो इसमें पूछ रहा है कि हर्षवर्धन की नहीं है कौन सा, बताइएगा। तो देखिए जो ये आपका हर्षचरित्र दिया गया ये आपका हर्षवर्धन का नहीं है, ये बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है। तो इस पॉइंट को आप अच्छे से याद रखेंगे। बाकी हर्षवर्धन का आपका नाग नागानंद है, रत्नावली है और प्रियदर्शिका है। तो इस पॉइंट को भी आप नोट करेंगे क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में आता है कि कौन किसका नहीं है, ठीक है। आगे है कि हैवलॉक द्वीप का नाम बदल करके क्या रखा गया है? हैवलॉक, हैवलॉक द्वीप का देखिए इसका नाम जो है चेंज करके स्वराज द्वीप के नाम पे रखा गया है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए अगर हम बात कर लेते हैं शहीद द्वीप, तो शहीद द्वीप का नाम चेंज किया गया, यानी अब ये नया नाम है शहीद द्वीप, इसके पहले नील द्वीप था, नील द्वीप। और एक आपका हो गया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, ठीक है। इसके पहले इसका नाम था रास द्वीप, क्या हो जाएगा रास द्वीप। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य को किस समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया है? तो सभी को पता ही होगा दोस्तों, ग्यारह का सही उत्तर हो जाएगा हमारा सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर यह आपका जोड़ा गया है। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा। और यह आपका बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में दस मौलिक कर्तव्य को भाग चार, चार में जोड़ा गया है, चार के क में जोड़ा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि सिडबी का पूर्ण रूप क्या, यानी सिडबी का फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो इसका फुल फॉर्म याद रखेंगे स्मॉल इंडस्ट्रियल यानी industries development bank of India जो है इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। और इसकी स्थापना भी याद रखेंगे, इसका स्थापना जो है दोस्तों दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे में इसका स्थापना हुआ है, तो इस पॉइंट को भी नोट करेंगे। इनमें से कौन सा बायोमास ऊर्जा नहीं है? इनमें से कौन सा बायोमास ऊर्जा नहीं है? तो नाभिकीय ऊर्जा नहीं है, बाकी तापीय ऊर्जा है, जल विद्युत ऊर्जा है और भूतापीय ऊर्जा है।
भारत में श्वेत क्रांति के जनक के तौर पर कौन जाने जाते हैं? तो श्वेत क्रांति आंसर हमारा हो जाएगा doctor Verghese Kurien. Doctor Verghese Kurien option हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। और श्वेत क्रांति की शुरुआत जो है दोस्तों 1970 में हुआ है, 1970 में हुआ है। आगे है वास्को डिगामा भारत कब आया था? देखिए वास्को डिगामा सभी को पता है चौदह सौ अंठानवे भारत आया था। ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। अगर आपको डेट डेट याद रखना है तो सत्रह मई, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे कालीकट के बंदरगाह पर पहुंचा था। तो इस पॉइंट को भी आप याद रखेंगे। सूरत विभाजन जो है कब हुआ है? तो सबसे सूरत सबसे सात हो जाएगा, तो आप याद रखेंगे 1907 में हुआ है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। सूरत विभाजन में कांग्रेस जो थे दोस्तों नरम दल एवं गरम दल में विभाजित हो गया था। आगे है बोला कि मृणाल से, सेन का संबंध जो है किस क्षेत्र से है? तो इसका जो संबंध है दोस्तों फिल्म से है। किससे है? Film, option number C. परावर्तन के नियम के अनुसार परावर्तन कोण का मान आपतन कोण के डैश होता है। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा 18 का ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा, बराबर, बराबर यानी ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। C A S O four two H two H two O क्या है? तो क्या है पूछ रहा है, तो ये आपका जिप्सम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Gypsum, option number B. IPL 2018 की विजेता टीम कौन सी है? तो 2018 की जो विजेता टीम रही है और 22 का बताइएगा आप सभी लोग। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा Chennai super king. Chennai super king जो है सही उत्तर हो जाएगा। और 2022 का जो विजेता टीम रहा है दोस्तों आप इसको अच्छे से नोट कीजिएगा, गुजरात टाइटंस हो जाएगा, गुजरात टाइटन, ठीक है। और 21 का भी याद रखेंगे, गुजरात सॉरी गुजरात तो आपका 2022 का है, 21 का आपका चेन्नई सुपर किंग हो जाएगा, चेन्नई सुपर किंग, ठीक है। चलिए आगे हम प्रश्न देख लेते हैं। आगे पंचायती राज सर्वप्रथम किन दो राज्यों में शुरू हुआ था? देखिए पंचायती राज आप सब लोग अच्छे से याद रखेंगे, कई बार एग्जाम में पूछता है, राजस्थान एवं आंध्र प्रदेश, राजस्थान एवं आंध्र प्रदेश इसका सही उत्तर हो जाएगा। Beating beating the retreat ceremony किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये हम मनाते हैं, ऑप्शन हमारा यहाँ पे 29 जनवरी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में बंगाल का सर्वे सर्वेयर सर्वेयर जनरल जो है किसे नियुक्त किया गया था? तो ये किसे नियुक्त किया गया था? तो James Rennell, James Rennell, option number D right हो जाएगा। अंगरिया भारत की प्रथम लग्जरी क्रूज शिप सर्वप्रथम जो है किन दो शहरों के बीच जो है चला है? तो ये जो आपका चला है मुंबई से गोवा, मुंबई से गोवा, ऑप्शन हमारा 24 का ए सही हो जाएगा। दाचीग्राम नेशनल पार्क जो है किसे संरक्षण प्रदान किया गया था या फिर किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा हंगुल, हंगुल यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, आप इसको नोट करेंगे। और ये आपको जम्मू कश्मीर में स्थित है दाचीग्राम, ठीक है, नेशनल पार्क।
ग्लोबल इन्वायरमेंट आउटलुक कौन जारी करता है? तो ये कौन जारी करता है? तो ये आपका यूनेप के द्वारा ये जारी किया जाता है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। यूनेप का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। आगे है कि ध्वनि तरंगे किस प्रकार की तरंग होती हैं। देखिए ध्वनि तरंगे की अगर हम पॉइंट बात कर लेते हैं दोस्तों तो अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंग हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ट्रेन 18 का नया नाम क्या रखा गया है? तो ट्रेन 18 का नया नाम जो है दोस्तों आपका वंदे भारत एक्सप्रेस रखा गया है। ऑप्शन हमारा 28 का सी सही हो जाएगा। वंदे भारत जो है दोस्तों आपका यहाँ पे ट्रेन जो है नई दिल्ली से लेकर के वाराणसी के रूट पार चलाई गई थी, ठीक है। आगे हमारा प्रश्न है कि नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित सीमा राव संबंध जो है किससे संबंधित है, बताइएगा। सीमा राव संबंध जो है दोस्तों ये आपको कमांडो ट्रेनर से संबंधित होता है। आंसर हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। भारत ने हेपेटाइटिस रोग को कब तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा है? कब तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो 2030 तक, याद रखेंगे 2030 इसका सही आंसर हो जाएगा। एशियाई खेल वर्ष 2018 में कहाँ हुआ है, बताइएगा। 2018 में हुआ है आपका इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इनमें से कौन खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? इनमें से कौन जो है खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? तो घास, हिरन, शेर। घास को हिरन खाता है, हिरन को शेर खाता है। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से नोट करेंगे। सुल्तान अजलान शाह कप का जो संबंध है किस खेल से संबंधित है? देखिए वीडियो को आप सभी लोग लाइक करते चलिएगा अगर आपको पसंद आ रहा है तो। अगर आपको पसंद नहीं आ रहा है तो आप कमेंट में बताइएगा कि आखिर आपको क्या सुधारना चाहिए। और टारगेट बैच में आप सभी लोग जुड़ जाइए, वहाँ पे बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको दिया जा रहा है। अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए टारगेट बैच के बारे में तो आपको व्हाट्सअप नंबर नीचे दिया होगा, उस पर आप मैसेज करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। मैं आपको टारगेट बैच का जो ग्रुप है मैं आपको वहाँ पे Screenshot भी सेंड कर दूंगा, ठीक है। तो इसका आंसर जो है दोस्तों हॉकी हो जाएगा, हॉकी। महावीर का जन्म जो है कब हुआ था? देखिए महावीर का जन्म जो है दोस्तों ये आपका 540 ईसा पूर्व में हुआ है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। और चार सौ अड़सठ में इनका मृत्यु हुआ है, ठीक है, याद रखेंगे सभी लोग। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है 35 नंबर, वर्ष 2018 में ज्ञानपीठ सम्मान जो है किसे प्रदान किया गया है? तो ये जो प्रदान किया गया है अमिताभ घोष को प्रदान किया गया है। ऑप्शन हमारा बी सही हो जाएगा। जास्कर श्रेणी जो है किस हिमालय का भाग है? देखिए जास्कर श्रेणी की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये आपका ट्रांस हिमालय का भाग है दोस्तों। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से नोट करेंगे, भूलेंगे नहीं। और जो हमारा यहाँ पे काराकोरम होता है, काराकोरम श्रेणी आपका लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल धौलाधर श्रेणी हो जाएगा। आगे है गायत्री मंत्र की रचना जो है किसने किया है? देखिए गायत्री मंत्र की रचना जो है दोस्तों विश्वामित्र के द्वारा ये किया गया है। आंसर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। गायत्री मंत्र जो है आपका ऋग्वेद के तीसरे मंडल से लिया गया है, ऋग्वेद के तीसरे मंडल से लिया गया है। क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने किया है? तो ये जो आपका प्रतिपादन है दोस्तों मैक्स प्लांक के द्वारा ये किया गया है। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा। वर्तमान में राज्यसभा में सीटों की कुल संख्या जो है कितनी है? देखिए सीटों की जो कुल संख्या है ये आपको देखने को मिलता है 245। कितना? 245, ऑप्शन नंबर सी। कपास की कृषि के लिए कौन सी मिट्टी जो है उपयुक्त होती है? कपास के लिए सबसे अच्छी जो मिट्टी मानी जाती है वो आपकी काली मिट्टी मानी जाती है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। और काली मिट्टी को ही हम रेगुर मिट्टी के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं? रेगुर मिट्टी। काली मिट्टी का निर्माण जो है दोस्तों बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से होता है, बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से होता है। आगे है नहा न्हावा शेवा बंदरगाह जो किस राज्य में स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है महाराष्ट्र में। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। देखिए कॉपी और पेन लेके बैठा कीजिए, आपको बहुत इससे फायदा होगा कि आप कितना प्रश्न बना रहे हैं। एक तरीके से आप टेस्ट देते हैं इस तरीके से, ठीक है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 117 का संबंध जो है किससे है? तो 117 की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये आपको वित्त विधेयक से संबंधित हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। और धन विधेयक की बात कर लेते हैं तो ये हमारा 110 से संबंधित है, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। और वित्त आयोग जो है ये हमारा 280 से संबंधित है, 280 से। आगे हमारा प्रश्न है कि हाल ही में भारत दौरे पर आई इराना सिल्वर्ग सिल्वर्ग जो है किस देश की प्रधानमंत्री हैं? तो आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नॉर्वे इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि undaunted saving the idea of India नामक पुस्तक जो है किसने लिखी है? तो ये जो पुस्तक है दोस्तों पी चिदम्बरम के द्वारा ये लिखा गया है। आंसर हमारा डी सही हो जाएगा। पूर्ण स्वराज की घोषणा किस कांग्रेस अधिवेशन में की गई थी? तो ये जो आपका किया गया था लाहौर अधिवेशन में उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस, ऑप्शन नंबर बी। पाक जलडमरू मध्य जो है किन देशों के मध्य है? पाक जलडमरू मध्य जो है किन देशों के मध्य है? आंसर हमारा हो जाएगा भारत श्रीलंका, भारत श्रीलंका, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। तो आप इसको अच्छे से नोट करेंगे। और आगे हमारा जैसे आपका यहाँ पे डोवर जलडमरू मध्य जो है ब्रिटेन एवं फ्रांस के बीच में स्थित है, तो इसको भी आप अच्छे से याद रखेंगे। आगे है विशेष ओलंपिक वर्ल्ड गेम 2019 जो है कहाँ पे हुआ है? तो करंट अफेयर का भी आपका बहुत अच्छा खासा भूमिका निभाएगा बिहार दरोगा में, तो आपका अबू धाबी हो जाएगा, यूएई इसका सही आंसर हो जाएगा।
आगे हमारा प्रश्न है कि विश्व में प्रथम कृत्रिम बौद्धिकता समाचार वाचक जो है किस देश में बनी है? तो ये कौन से देश में बना है बताइएगा आप सभी लोग। तो देखिए ये आपका हो जाएगा चीन, चीन यानी इसका सही आंसर सी हो जाएगा। आगे है कि इनमें से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरता है? तो कर्क रेखा जो है दोस्तों आठ राज्यों से होकर के गुजरता है। तो आप सबसे पहले आठ राज्य देख लेते हैं। देखिए पहला हमारा है राजस्थान, यानी पश्चिम से देखेंगे, पश्चिम से पूरब की ओर देखेंगे, जिसे हमारा इधर से शुरू होता है तो राजस्थान हो जाएगा, फिर गुजरात हो जाएगा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। तो इसमें पूछ रहा है कौन सा हमारा यहाँ पे नहीं है, तो हमारा उड़ीसा जो है इसमें नहीं आता है। तो बाकी हमारा गुजरात, झारखंड, राजस्थान ये सब हमारा सही हो जाएगा। आगे है कि इनमें से कौन सा राज्य जो है पूर्णतया कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है। अब देखिए ये गजब का क्वेश्चन पूछा गया है, एक तरीके से सिंपल है, जो कर्क रेखा के बारे में समझता है आराम से बना पाएगा। तो उत्तर यानी यहाँ पे ऊपर के बारे में पूछा है, ठीक है, ऊपर। तो आराम से ऑप्शन देखिए फिर आप इसको अच्छे से बनाइए। तो 50 का जो उत्तर हो जाएगा मणिपुर हो जाएगा, मणिपुर, ठीक है, क्योंकि पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। तो यहाँ पे उत्तर में पूछा क्योंकि हमारा कर्क रेखा इधर से मतलब एक तरीके से आप देखेंगे तो ऊपर में जो हमारा उत्तर की तरफ है तो हमारा मणिपुर हो जाएगा, ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा। इनमें से कौन सा अफ्रीकी देश जो है स्थलरुद्ध नहीं है? स्थलरुद्ध जो है आपका नहीं है, तो गैबॉन जो है हमारा स्थलरुद्ध नहीं है, बाकी नाइजर है, दक्षिणी सूडान है और बोत्सवाना भी है। आगे है गैल्वेनाइजेशन प्रक्रिया में किसका परत जो है चढ़ाया जाता है? तो गैल्वेनाइजेशन की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये हमारा जस्ता की परत यहाँ पे चढ़ाया जाता है, ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा। चौदहवां कृषि विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन जो है कहाँ पे हुआ है? आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में, याद रखेंगे नई दिल्ली, ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। I B S A M R S A M A R सैन्य अभ्यास में इनमें से कौन सा देश जो है शामिल नहीं है? तो पूछ रहा है कि शामिल नहीं है, तो ये आपका म्यांमार जो है इसमें शामिल नहीं है, बाकी भारत है, दक्षिण अफ्रीका है और ब्राज़ील भी है। आगे है बिहार के इन जिलों को उत्तर से दक्षिण से सजाएं, पटना, गया, सीतामढ़ी, जहानाबाद एवं मुजफ्फरपुर। तो देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा पचपन का ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, पटना, जहानाबाद, गया इसका उत्तर हो जाएगा। वर्ष 2018 में विश्व सुंदरी यानी मिस वर्ल्ड कौन बनी है? तो 2018 की कौन बनी है बताइएगा। तो इसका उत्तर जो है दोस्तों हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा Vanessa Ponce de Leon, Mexico की ये बनी है। आंसर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए सही हो जाएगा।
सेलवास वन जो है किस महाद्वीप पर है? सेलवास वन जो है ये आपको देखने को मिलता है दक्षिण अमेरिका में। दक्षिण अमेरिका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे है कि नागोया प्रोटोकॉल पर किस वर्ष जो है हस्ताक्षर हुआ है, बताइएगा। आंसर हमारा हो जाएगा 2010 में। क्या हो जाएगा? 2010 ऑप्शन नंबर डी। गुरु गोविंद सिंह जी की 2019 में कौन सा प्रकाश पर्व जो है पटना में मनाया गया है? तो हम इसका ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए इसका ऑप्शन आपका कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है। तो 60 का जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यह आपका हो जाएगा तीन सौ पचासवीं, ऑप्शन नंबर ए। अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सिंह सह, सिंह सभा आंदोलन किस राज्य में हुआ था? तो ये आपका हो जाएगा पंजाब, ऑप्शन नंबर ए। आगे है कि लिविंग नो वन बिहाइंड वर्ष 2019 के किस दिवस का थीम है? तो इसका थीम याद रखेंगे विश्व जल दिवस, विश्व जल दिवस। और ये कब मनाते हैं दोस्तों विश्व जल दिवस, बताइएगा आप कमेंट करके। तो देखिए ये आपका 22 मार्च को मनाते हैं, 22 मार्च ऑप्शन नंबर याद रखेंगे। हम्बोल्ट जलधारा दक्षिण अमेरिका के किस तट पर चलती है? आंसर हो जाएगा पश्चिम तट, याद रखेंगे पश्चिम तट, ऑप्शन नंबर बी। तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है लागू नहीं हुआ है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक दो चार, सॉरी एक तीन चार हो जाएगा। नागालैंड, जम्मू कश्मीर और मेघालय, बाकी मणिपुर में आपका यहाँ पे लागू है। देश में राष्ट्रीय आपातकाल लागू करने के लिए सशस्त्र विद्रोह शब्द जो है किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जो है जोड़ा गया है? आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चौवालीसवां संविधान संशोधन याद रखेंगे। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है किस राज्य में स्थित है? तो यह आपको देखने को मिलता है बिहार में। कहाँ पे? बिहार इसका सही उत्तर हो जाएगा। श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है कब हुआ है? कई बार ये आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है, सेट में देखने को मिलता है। तो श्रीरंगपट्टनम की संधि की बात कर लेते हैं तो यह हमारा सत्रह सौ बानवे हो जाएगा, सत्रह सौ बानवे ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। और ये आपका टीपू सुल्तान और लॉर्ड कार्नवालिस के बीच में ये आपका हुआ है। चेरी ब्लासम फेस्टिवल जो है किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह आपको देखने को मिलता है मणिपुर में। कहाँ पे? Cherry blossom Manipur, option number C. विश्व जैविक विविधता जो है दिवस कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा दोस्तों 22 मई को, याद रखेंगे 22 मई, ऑप्शन नंबर सी। इनमें से कौन पाइप वृद्धि हार्मोन नहीं है? पाइप वृद्धि हार्मोन नहीं है दोस्तों, तो उनहत्तर का उत्तर हमारा हो जाएगा एब्सी, यानी एब, एब्सिसिक एसिड हो जाएगा, ये नहीं है। बाकी ऑक्सिन है, साइटोकाइनिन है और जिबरेलिन भी है। नेक्स्ट है कि भारत में पहला कीट संग्रहालय जो है किस राज्य में खोला गया है? कीट संग्रहालय, तो यह हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तमिलनाडु, याद रखेंगे तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर सी।
आगे कि बजरंग पुनिया का संबंध जो है किस खेल से है? देखिए बजरंग पुनिया की अगर हम बात कर लेते हैं तो यह हमारा कुश्ती से हो जाएगा। किससे हो जाएगा? कुश्ती से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न बोल रहा है कि ऑपरेशन फ्लड का संबंध जो है किससे है? देखिए ऑपरेशन फ्लड का जो संबंध है दोस्तों दुग्ध उत्पादन से है। किससे है? दुग्ध उत्पादन। ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। टीपू सुल्तान की राजधानी जो है कहाँ पर थी? टीपू सुल्तान की राजधानी जो थी ये आपको श्रीरंगपट्टनम में देखने को मिलता है। आंसर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। आगे की होंडुरास की राजधानी जो है कहाँ पर है? होंडुरास की राजधानी ये आपको कहाँ पर देखने को मिलता है बताइएगा आप सभी लोग। तो ये आपका तेगु सिगल्पा जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 74 का ए सही हो जाएगा। आगे है बोला कि इंटाकी राष्ट्रीय उद्यान जो है किस राज्य में स्थित है? इंटाकी राष्ट्रीय उद्यान यह आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? तो यह आपको देखने को मिलता है नागालैंड में। कहाँ पे? नागालैंड इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 का पुरुष एकल खिताब जो है किस देश के खिलाड़ी ने जीता है? तो यह आपका हो जाएगा जापान। याद रखेंगे जापान इसका सही उत्तर हो जाएगा। राज्यों में राष्ट्रपति शासन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जो है लगाया जाता है? तो यह आपका लगाया जाता है दोस्तों अनुच्छेद 356 जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 356। वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त प्रक्रिया है। वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त जो आपका प्रक्रिया है हाइड्रोजनीकरण। हाइड्रोजनीकरण ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। वज्र प्रहार भारत और किस देश के साथ जो है होने वाला सैन्य अभ्यास है? वज्र प्रहार। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा 79 का, बताइएगा यह आपका हो जाएगा यूएसए। यूएसए इसका सही उत्तर हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त पशुपति सील पर किस जानवर का अंकन जो है नहीं है? तो अंकन पूछ रहा है नहीं है, तो ये आपका गाय का नहीं है, बाकी हाथी का है, गेंडा का है और बाघ का है। आगे है कि सामूहिक रूप से मंत्री परिषद किसके प्रति जो है उत्तरदायी होता है? ये किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो लोकसभा के प्रति जो है उत्तरदायी होता है। ऑप्शन हमारा बी सही हो जाएगा। द हिंदू स्वदेश मित्रन किसके प्रकार यानी किसने प्रकाशित किया है? तो ये किसके द्वारा प्रकाशित किया गया है? तो सुब्रमण्यम अय्यर के द्वारा ये आपका प्रकाशित किया गया है। 82 का जो है ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2019 कहाँ पे हुआ है? तो ये आपको देखने को मिलता है दुबई में। कहाँ पे? दुबई इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि लेंस शक्ति डायोप्टर का संबंध किससे है? तो इसका जो संबंध है दोस्तों आपका फोकस दूरी का व्युत्क्रम हो जाएगा, ऑप्शन हमारा बी सही हो जाएगा। बोला कि आपातकाल के परिवर्तन में रहने के लिए किस सदन का अनुमोदन 30 दिन के अंदर जो है होना चाहिए? 30 दिन के अंदर होना चाहिए, बताइएगा आप सभी लोग। तो यह हमारा हो जाएगा लोकसभा के, लोकसभा ऑप्शन नंबर बी।
भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा किस द्वारा दिया गया लेखा परीक्षण संबंधित प्रतिवेदन की जांच कौन सी समिति जो है करती है? कौन सी समिति करती है? तो लोक लेखा समिति करती है। कौन करता है? लोक लेखा समिति, ऑप्शन नंबर ए। माता के गर्भ में भ्रूण को पोषण से किसके द्वारा जो है यानी किसके माध्यम से मिलता है? माता के गर्भ में भ्रूण को पोषण जो है किसके माध्यम से मिलता है? तो ये जो आपका मिलता है आपका प्लासेंटा के द्वारा मिलता है, यानी प्लासेंटा से, ऑप्शन नंबर बी। संविधान सभा के सदस्यों द्वारा संविधान पर कब हस्ताक्षर जो है किया गया है? हस्ताक्षर जो किया गया है दोस्तों 88 का, यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 24 जनवरी दो, चौबीस जनवरी 1950 हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। पंचायतों की वित्तीय स्थिति की सिफारिश किससे की जाती है? किससे की जाती है? तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राज्यपाल। याद रखेंगे राज्यपाल, ऑप्शन नंबर बी। सबसे पुराना युग कौन सा है? सबसे पुराना जो युग है दोस्तों आपका आर्कियन युग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आर्कियन युग, ऑप्शन नंबर ए। पृथ्वी की उत्पत्ति आज से चार दशमलव छः अरब वर्ष पूर्व माना जाता है। आगे है कि इनमें से कौन सुमेलित नहीं है, यानी कौन इसमें आपका गलत दिया गया है। देखिए संघीय समिति जवाहरलाल नेहरू सही है, प्रारूप समिति भी बी आर अंबेडकर सही है, संचालन समिति जो है आपका के एम मुंशी जो कि ये गलत है। देखिए संचालन समिति जो है दोस्तों इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होना चाहिए, बाकी राज्य के लिए समिति जो है आपका जवाहरलाल नेहरू यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे हम देख लेते हैं, आगे हमारा प्रश्न है कि संग्रहित का अर्थ होता है। देखिए संग्रहित का अर्थ होता है कोषाध्यक्ष, याद रखें कोषाध्यक्ष, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे देखिए जन महाजनपद और राजधानी दिया गया है, तो हम इसको मिला लेते हैं। इसमें देखिए आपका यहाँ पे अंग जो हो जाएगा ये आपका चंपा हो जाएगा, काशी आपका हो जाएगा वाराणसी, कौशल आपका हो जाएगा श्रावस्ती और वत्स आपका हो जाएगा कौशाम्बी। आराम से आप मिलाइएगा इसको। आगे हमारा प्रश्न है, ये भी आपको वेदांत और विषय के बारे में दिया गया है। जैसे कल्प का जो है ये आपका हो जाएगा यज्ञ का संपादन, निरुक्त का आपका हो जाएगा शब्दों की व्युत्पत्ति हो जाएगा, छंद का आपका मंत्र हो जाएगा, शिक्षा का आपका शुद्ध उच्चारण हो जाएगा। आगे है इसमें आपका साइंस का है, तो इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, किस संगठनों के सदस्यों को किस आधार पर एकत्रित होने एकत्रित होने से वंचित जो है किया जा सकता है? तो छियानवे का उत्तर हमारा हो जाएगा राष्ट्र की एकता का संप्रभुता हो जाएगा, ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बोला है कि जब राज्यसभा के सभापति या उप उपसभापति को उसके पद से हटाने का संकल्प विचाराधीन हो तब उसका पीठासीन न होना भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा अनुच्छेद बानवे, अनुच्छेद 92 जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सी विधि जो है पारोक्ष पादप संरक्षण की विधि नहीं है, बताइएगा इसका उत्तर क्या होगा। तो स्थानांतरित कृषि हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बाकी समोच्च कृषि है, मिश्रित कृषि है और विस्तृत कृषि है। भारत में दलीय व्यवस्था किस प्रकार की है? आंसर हो जाएगा हमारा बहुदलीय, ऑप्शन नंबर सी। आखिरी प्रश्न है कि बोला कि शीतकाल में वर्षा और शुष्क ग्रीष्मकाल निम्न में से किस जलवायु प्रदेश की विशेषता है? दोस्तों यह हमारा हो जाएगा भूमध्य सागरी, भूमध्य सागरी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो देखिए यहीं पर सेट आपका यहीं पे समाप्त होता है। वीडियो को लाइक कीजिएगा। टारगेट बैच के बारे में अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप ले सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर नीचे दिया हुआ है। देखिए ये सब आपका डिस्कशन में आपको मिल जाएगा पीडीएफ में, पूरा आराम से आप इसको पढ़ के आराम से सेट लगा सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।